भागलपूर पुलीस को बड़ी सफलता हाथ नगे है। जब्त किया गया। इसके पास से घर की जब तलासी ली गई इसके पास से एक पिश्टल एक सिक्सर एक राइफल एक एयर गन राइफल एक एयर गन पिश्टल 110 कर्तूस 6 खोका और 6 हाइग्रेट सीयोटू गैस मिला है इस पूरे चाप नमारी दल में एसपी प्रोबेशनर जो हैं डीएसपी सिट थाना देच अनील कुमार और हमारे डीएउ के पूरी टीम थी इसमें इन सभी टीम को सेस्पी सर के द्वारा पूरुस्कित किया जाएगा इसी करम में भागलपूर में बसंत पंचमी की धूम देखी जा रही है सहर की सभी स्कूलों और कॉलेज में मा सरस्थी की प्रतिमास थापित कर पूजा पाठ किया जा रहा है चात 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 राएं मा सरफस्ती की अराधना में जुटे हुए हैं। चात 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 रहा है। चात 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 रहा है। भी बना हुआ है बारिस की वज़ा से थोरा सा आर्ट गेलरी जो है खराब हो चुगा है लेकिन जो हम लोग साइंस एक्जिबिशन लगा है वह बहुत अच्छा हम लोग बना है हम लोग चाहते हैं कि आस्था विश्वास और जो हम लोगों का मेडिकल साइंस का जो नॉलेज ह उसको कहीं न कहीं समाज तक पहुंचाएं ताकि आने वाले शमय में जो हमारा जन्रेशन है जो हमारा समाज है वह भी सीखे बच्चा जब जम लेता है तो कई बार बच्चा तुरत रही रोता है रोने में देर हो जाता है ऐसे में बच्चा च्छतिक रस्थ हो जाता है और उसके बच्चने की सम्मावना कम हो जाती है और यदि बच्चा तो भविस्वे उसमें बिकलांगता की समस्या आती है जिसे सीपी कहते हैं जिसका कोई माकूल इलाज नहीं है और जिंदगी भर बच्चा बिकलांगता से ज गया जाए तो उससे उसका सीपी की समस्या कम होती है और बचने के भी संभावना बढ़ती है पहली बार बिहार जारकंड में आपके सहर के स्ने नवजासिसु बालसेवा के अंदर में यह मशीन उकलब्द है कभी भी ऐसी बात हो कि बच्चा रोने में बिलंब हो गया तो आप स्ने नवजासिसु बालसेवा के अंदर में जरू संपर करें अगामी लोगसभा चुनाब को लेकर भागलपूर सहर में भाजपा के दौरा आज सहर के बीचों बीच लोगसभा चुनाब कारियाले का सुभारम किया गया इस कारियाले की सुभारम में दर्जनों भाजपा के प्तादिकारी वस्तस से मौजू थे अगामी 2024 की चुनाव को लेकर इस कारियाले से चुनाव की सारी रन्निती बनाई जाएगी और सारा कारे किया जाएगा वही भाजपा की भागलपूरी काई की जिलाध्य संतोस सहा ने बताया कि अब की बाद 400 पार की संख्या भाजपा पार्टी के नहींगे और बिहार की 40 से 40 सी हमारे प्रदेश मंत्री स्री अनिल ठाकूर जी रोश्ता की सुमंग जी सहित हमारे रोहित बांडे जी और सभी लोग उपस्टित हैं और सभी कारियाले का वोद घाटन के अपसर पर हमें उकठे हुए हैं और हम सबों ने जो संकल्ब लिया है उसे कारियालों अस्थान से करने के लिए तो सभी का एक परिचय भी हो रहा है और हम सभी लोग मिलकर जो संकल्ब लिये हैं अपकी वारे 400 बार और बिहार की 40 की 40 सिटे जिते का जो संकल्ब को हम वो गुढ़ा रहे हैं और आज के इस प बागलपूर के गोरा डी और उसके आसपास की रहने बाले लोगों के लिए बड़ी खुसकबरी है अब गोरा डी में मोबाइल फोन, LED TV, वासिंग मसीन, फ्रीज जैसी एलक्ट्रोनिक आइटम लेने के लिए उन्हें दूर जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि अब गोरा डी में बिरनोग चौक पेट्रोल पंप के पास बिने मार्केट में राजनन्दरी इंटरप्राजेच के भवे सोरूम का उदखाटन बसंद 25 रोस्ती पूजा के सुभवसर पर हो गया है इस सोरूम में आपको सभी प्रकार की जरूरतों के अलोक्चौनिक आटम का हर ब्रांड का मोबाइल, टीवी, फ्रेज, वासिंग, मसीन, गीजर, पंखा, इंवर्टर, बैटरी सहीत तमाम चीज उपलब्ध है सोरूम का गोराडी के बीडियो प्रभात केशरी, गोराडी पुलीस निलचक सांता सुमन, पुलीस निलचक संजे सार्थी के दरा सयुक्त रूप से फिता काट कर भव्भुद घाटन किया गया गोराडी में इस तरह की सोरूम को देखकर काफी गदगद हुए, साथी वाँ मिल रहे सामानों की कीमत को जान कर भी लोग काफी खुस वे, ओनर पिंटू कुमार ने बताया कि गोराडी में इस तरह के लक्ष्ट्रोनिक आइटम सोरूम की बहुत जर्रती, लोगों को ऐसे स सामान खरितने के लिए सहर जाना पड़ता था, लेकिन उन्होंने अस्थानिये लोगों की परिसानियों को समझते हुई, अब गोराडी में ही भब सोरूम सुरू कर दिया है, यहां लोगों को काफी आकर सक कीमतों पर तमाम तरह के लक्ष्ट्रोनिक आइटम उपलब्ध हो जीरो परसेंट इंट्रेस्ट रेट पर भी सामान ले सकते हैं, और असान किस्तों पर उसकी कीमत का भुक्तान कर सकते हैं, अब गोराडी सरमसपूर से चलते हैं, तो सरमसपूर से पुरा सनहुला तक में यह चीज नहीं है, और यह पहला दुकान ऐसा है, जहांकि सारा अबलेबल है, चाएवाट टीवी हो, फ्रीज हो, एसी हो, कूलर हो, पांखा हो, किसी भी ब्रांड का, यह मोबाइल हो, मोबाइल में भी हम लोग सारा कंपनी लेके आया हैं, सामसांग, ओपो, वीबो, रियलमी, रेडमी, सारे कंपनी को लेके हैं, और सब से सस्ता, और सब इमाई पर, हमारे पास 3-4 फाइनांस है, जो कि हम लोग कम से कम इमाई कोस्ट में देने के कोसिस कर रहे हैं, और केस्टमबर को यह भी सुविदा होगी, हमारे पास सारा रेंज है, जो कि उनको भागलपूर अब जाने की जरूरत नहीं है, इस देहायत में हम सारे सुविद के साथ हम लेवल हैं, जो कि हम लोग चाहा रहे हैं कि ज्यादा से ज्यादा हम लोग इस छेत्र पर विक्सित करें, जो लोग भागलपूर जाता था, वह आज यहां आए और सौपिंग करें, कम से कम एक बार मेरे दुकाउन को जरूर भीजिट करें, क्या सोच के साथ और चीप एंड बेस्ट रेट मिले, गोराडी लोगों के लिए हमारा दो दिन का भी ओफर है, चाओदा और पंद्रा, दो दिन के लिए ओफर है, पांच परसेंट से तीस परसेंट तक डिसकाउंट अभी चल रहा है, पुन्हा ये कमपनी के तरफ से हम लोग बोल के करवाय है, उमीद है कि ये दो दिन तक रहेंगे, उसके बाद अपुन है, जो रिट है, एमोपी पे ही माल भिकेगा, फाइनस का क्या सुब्दान लोग, फाइनस कैसे मिलेगा, फाइनस हमारे पास, टीवियस है, बजाज है, सायमसंग फाइनस है, चोला मंडल फाइनस है, चार फा साथिका की सोरूम में हर जगा से काफी कम दामी सामान मिल जाएगा वहीं उद्घाटन के मौके पर पहुंचे ग्रहक सोरूम में मिल रहे प्रोड़क्ट को देखकर काफी खुस हुए कई लोगों ने उद्घाटन के अवस्टर पर खरिदारी भी की खासकर मोबाइल की वर्याटी देखकर सभी कश्टमर खुस हुए उद्घाटन के मौके पर पहुंचे आगनतो का तीतियों ने सोरूम के प्रोप्राइटर पिंटु कुमार को बधाई दी राइनन्दनी इंटरप्राइजेज के वह जो प्रोप्राइटर हैं काफी यूबा हैं मेहनती हैं और इनका पहले से भी वेवसाय चल रहा था जिनको आज गोराडी में बढ़ाए हैं निशित रुप से यह गोराडी के लिए एक स्वभाग की बात है और मैं सवी से आगरा करूंगा कि इस दुगान की जो सेवाएं हैं अधिक तम ले धन्यवाद देखिए भागलपूर से आप निकलिएगा ना गोड़ा पोचिएगा राइनन्दनी इंटरप्राइज जो है इससे अच्छा दुकान आपको भागलपूर से गोड़ा तक में नहीं मिलेगा और विसे छूट पर भी यहां आपको मिलेगा इसलिए देखिए आप तो देख है मुबाइल है बैटरी है मिक्सी है हर तरह का जो है यहां मिलता है समान से पहले भागलपूर से और यह सेवा सब दिन दे रहे हैं अब यह नया बड़ा सोरूम का धाटल होगा दो लाड़ानी में कितना जब्रत है देखिए यह गरामिन छेत्र है अभी गरामिन छेत्र में अइसा जो है यह मेला भी लगाते हैं बार बार किसे छुट पे और अइसा निहाइज जरूरी है जो कि यहां के गरामिनों को भागलपूर अब जना नहीं परेगा बिनरोज चोग पे भी उचित मूल पे यहां सब कुछ मिल जाएगा तो अगर आप भी लग्ट्रोनिक आइटम में मिल रही छूट का फाइदा लेना चाहते हैं तो तुरंत गोराडी में बिरनौद चौंक पेट्रोल पंप के पास बिने मार्केट में राजनन्दनी इंटरप्राजज के भवे सोरूम पहुँच जाए और वहां मिल रहे भारी छूट का लाब उठाए उद्धाटन के मौके पर विकाज बिहारी सिंग, उदैस सिंग, इंद्रदीप सिंग, चंदन सिंग, निर्मल, सुनील यादब सहित कई अनिलोग एवं गरामीन मौजूद थे तेरा फरवरी को भागलपूर पुलीस को सूचना मिली कि एक बैक्ती अपने पास हतियार कार्थूज चुपाय हुए, सूचना के सत्यापन इस तीम दोरा बड़ी खंजरपूर के रहने वाले रवी कुमार के घर पर चापे मारी की गई, जहां रवी कुमार के पास एक पिश्टल मैग जी ने ओम कार्थूज बरामत किया गया, रवी कुमार को गिरफतार किया गया पिश्टल एक मैग जी और दो कार्थूज को बरामत किया गया है इस चापे मारी दल में ठानाधस बरारी और रंजीत कुमार जो डियाइउ प्रभारी है और उनकी पूरी टीम ने बड़ा अच्छा काम करते हुए इन पूरे को गिरफतार किया गया है पुलिस कानुन जवस्था और अपराद नियंतरें के लिए तक पर है और इस किसी तरह से भी सुचना अगर प्राप्त होती है तो हम लोग उसमें करवाई करने हैं इसके साथ साथ एक बिदाओट लाइसेंस एरगन मिला है जो शिक्सर है इन्होंने जो करड़ा है वो भी बिदाओट लाइसेंस है तो यह कंप्लीट इलीगल है और इसलिए यह कारवाई की लिए बागलपूर की लाशपत पार्क में आज जीवन जागरित संस्था की और से मातरी पित्री दिवस्मन आया गया इस दौरान पारंपरी की वेस्वूसा में सैकलोष छोटे छोटे बच्चों ने अपने माता पिता की पूजा अर्चना की और आसिरवाद लिया कारिक्रम के दौरान चुटश्टे बच्चे राम सीता की वेस्वूसा में नजद आये सभी बच्चों ने अपने माता पिता को तिलिक लगाया उसके बाद आर्टी उतारी फिर गले में माला डाल कर चरन असपर्स कर असिरवाद लिया इस तरह कारिक्रम से जहां बच्चों के माता पिता खुज दिखे तो वहीं सहर की लोगों ने इस तरह के कारिक्रम के आवजन करता की परसंद साकी देखे ऐसे कारिक्रमों से जो अभी समाज में कहीं न कहीं किसी न किसी प्रकार से कोई यदी अब संस्कृति यदी है तो उस पर हार करने वाला यह कारिक्रम है और युवा पीरियों को जागृत करने वाला और बच्चों में एक संस्कार डालने वाला सनातन संस्कृति के प्रती प्रेम का भाव पैदा करने वाला यह कारिक्रम है इस कारिक्रम के माद्यम से आप देखेंगे कि बच्चे अपने माता पीता की पूजन अराधना कर रहे हैं और एक उनमें इस्वर का रूप उनमें देखते हैं और अगर यही भावना यहीं सभी बच्चों के अंदर हो तो कहीं से भी समाज में कोई भी कुरीतियां वह घर नहीं कर सकती हैं और हर लोग एक अच्छे परंपड़ा के को निरुकार निरवहन करते वे समाज में अच्छे से अपना जीवन यापन कर सकते हैं इसलिए में आयोजिन कमिटी के सभी सदस्चियों को बहुत ही पवित्र आयोजिन की बहुत सारी सुबकाम नौ वर्स पुर्वर हमनों ने इस कारिक्रम को सुरू किया और वास्तव में इस कारिक्रम की सुर्वात संथ स्री आसालमजी बापू ने 2006 में सुरू की और आज मुखिमंत्री ने भी महापड मात्री पित्री बंदन का कारिक्रम करेंगा शुरू किया और यहां पर बच्चों बच्चे लोग अपने माता पिता का पूजन करते हैं 14 फरवरी को जिस रूप में लोग जानते थे उस लकीर को चोटा करना है तो उसके आगे बड़ी लकीर खीचनी पड़ती है तो पास्चात्री संस्कृती की जो हवा हमारी देश को प्रभावित कर रही थी को आज हमारी संस्कृती की सुवास उन लोगों का भी मंगल कर रही और हम लोग भी भागलपूर में बरेश तरफिस कारिक्रम को करते हैं और बरसाद के कारण हम बहुत सारी अववस्थाएं हुई लेकिन फिर भी लोग यहाँ पर पहुचे हैं मुझे बहुत खुसी है इस परकार का कारिक्रम पुड़े देश में मना जा रहा भागलपूर म भी यह अच्छे खासे धंग से लोग इसको यह कर रहे हैं हुआ है